Abhay Dubey भरोसा आप पर भी नहीं और किसान जैसे अभिमन्यु कोहार ये जानते हैं कि 2006 में स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट आ गई थी, congress ने लागू नहीं की। भरोसे का संकट है, कैसे अब आप 10 साल 10 बरस सत्ता से बाहर रहे तो आपको सी टू प्लस फिफ्टी भी याद आया, आपको कर्ज माफी भी याद आई।
देखिए, कर्ज माफी congress पार्टी ने पहले भी की है। शांता कुमार कमेटी की रिपोर्ट अगर आप पढ़ेंगे bjp की ही, तो congress ने क्या किया है उसका उल्लेख उन्होंने किया है। आज मैं इस चैनल पर आश्वस्ति देता हूं कि जो अभिमन्यु फोहाड़ और देश के सारे पंद्रह करोड़ किसान जो भी अपनी मांग रख रहे हैं, खास करके समर्थन मूल्य की कानूनी गारंटी, उसको आते ही पहली कैबिनेट में हम क्लियर करेंगे।
हम्म।
ये देश को आश्वस्ति करते हैं। हम तो आगे बढ़कर बात कर रहे हैं, अभिमन्यु फोहाड़ जी से भी आगे बढ़कर, कि एक परमानेंट आयोग का गठन करेंगे जो निरंतर किसानों की कर्ज माफी पर काम करता रहेगा।
हम्म।
ना सिर्फ वर्तमान कर्ज माफी की बात कर रहे हैं, भविष्य में भी उसको अगर कर्ज के बोझ के तले दबता है तो उसकी हम माफी करेंगे। इसलिए आज आवश्यक हो गया कि पच्चीस से तीस हजार रुपए हेक्टेयर इनपुट कॉस्ट मोदी जी ने बढ़ा दी, और मैं एक बहुत बड़ा खुलासा पहली बार किसी राष्ट्रीय चैनल पर होगा वो आज आपके सामने करने वाला हूं। वो खुलासा ये हुआ है, जिसके प्रमाण मेरे पास मौजूद हैं, कि दो हज़ार सत्रह से एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री लगातार भारत की सरकार को लिख रही है कि जीएसटी की वजह से किसान की लागत नहीं निकल पा रही है, तो जो बारह परसेंट जीएसटी आप ट्रैक्टर पर लगा रहे हैं, जोत के उपकरणों पर लगा रहे हैं, कृषि यंत्रों पर लगा रहे हैं, ट्रैक्टर के टायर तक पर अठारह परसेंट है, उस जीएसटी को आप कम कीजिए।
हम्म। हम्म।
और कृषि मंत्रालय का यह कहना है कि सत्रह से बार बार अनुरोध के बावजूद भी केंद्र की सरकार ने हमारी नहीं सुनी, एक भी बात नहीं सुनी।
हम्म। हम्म। ठीक है।
इसी का कारण है कि एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री ने अपना parliamentary standing committee on agriculture ने कहा कि आय दो गुना करना दूर की कोड़ी है, ये संभव नहीं है।
हाँ। हम्म। लेकिन Abhay Dubey, Abhay Dubey, अगर आप इतने गंभीर थे कृषि सेक्टर को लेकर, मैंने bjp से सवाल पूछा कि जीडीपी 60% से घटकर पंद्रह फीसदी क्यों रह गई, तो मैं आपसे भी सवाल पूछ रही हूं, ये ओवर द इयर्स घटा ना, ओवर द इयर्स घटते घटते 70 में 41%, 80 में 35%, 90 में 29%, 2000 में 22%, 2010 में 14% जीडीपी का।
सीएसीपी ने अपनी रिपोर्ट में लिख दिया।
आप अगर गंभीर होते तो ये जीडीपी कंट्रीब्यूशन किसानी का क्यों घटता?
देखिए, जीडीपी में देखिए, उसको इस कैलकुलेशन से मत कैलकुलेट कीजिए, कंपैरेटिव स्टेटमेंट की बात होती है वो। अगर आपकी इंडस्ट्री और सर्विस सेक्टर इंक्रीज करता है तो इसका अर्थ ये नहीं कि एग्रीकल्चर रिड्यूस हुआ है, ये मैं बात बता दूं।
हम्म।
वो एग्रीकल्चर के रिडक्शन का इंडिकेशन नहीं है।
हम्म।
उस वो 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 बहस यहाँ पर रिलेवेंट नहीं है। यहाँ रिलेवेंट बात क्या है, जो धनखड़ साहब ने कही, धनखड़ साहब और प्रधानमंत्री मोदी जी ने झूठ बोला सदन में भी और देश के सामने भी। ये मेरे पास जवाब पड़ा है जो इन्होंने अभी दिया है 31 जनवरी 2024 को, कि इन लोगों ने 9 करोड़ 21 लाख सोलह हजार दो सौ अड़तालीस किसानों को किसान सम्मान निधि दी है साहब।
हम्म।
ये 11 करोड़ का झूठ परोसना बंद कर दीजिए।
हाँ। ठीक है हाँ ठीक है हाँ।
और दूसरी बड़ी बात, कितनी खरीदते हैं ये प्रधानमंत्री जी, आप सुनिए, इन्होंने कहा कि दो फसलों की बात नहीं कर रहा हूं मैं, मोटे अनाज की बात कर रहा हूं, तो आखिरी बात कहता हूं, सोयाबीन, सूरजमुखी, सरसों, मूंगफली, तिल, ये 376 लाख टन का उत्पादन हुआ, 0.13% खरीदा है सिर्फ 0.31 पॉइंट।
हम्म। लेकिन Abhay Dubey आप भी उतने ही, मैं अगर आपको पॉलिटिकल प्लेयर काउंट करूं, किसानों के हित में अहित में ये अलहदा मसला है, आप भी उतने ही नॉन सीरियस प्लेयर हैं क्या? samajwadi party कह रही है हम कर्ज माफ करेंगे, आप कह रहे हैं हम आयोग बनाएंगे, पहले हम कैलकुलेट करेंगे, स्टडी करेंगे, ऑब्जर्व करेंगे। आप कह रहे हैं सी टू प्लस फिफ्टी तेईस फसलों पर देंगे लीगल गारंटी, samajwadi party कह रही है कि डेयरी प्रोडक्ट पर भी देंगे और जितने और एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट हैं उन पर भी देंगे। अब samajwadi party के पांच सांसद थे, आपके बावन सांसद हैं, सरकार इंडिया ब्लॉक की बनेगी, अगर बनी तो तो आप फिर वो सिर्फ फुटअव्वल वाली स्थिति में आएंगे।
बहुत अच्छी बात है, 100% हम लोगों की सरकार बनेगी। और एक बात देश के सामने साफ कर दूं, ये हमारे हमारे घोषणा पत्र हैं, लेकिन सरकार बनेगी तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनेगा।
हम्म।
उसमें samajwadi party का जो घोषणा पत्र है, congress पार्टी का जो घोषणा पत्र है, हम उनको फ्यूज करेंगे।
हम्म।
और मैंने कहा किसानों का कर्ज तो माफ करेंगे ही करेंगे, साथ में एक आयोग परमानेंट बनाएंगे। और मैं अभिमन्यु जी को एक बात और कहना चाहता हूं कि हम देश की सरकार भी आज डब्ल्यूटीओ का फर्क कब पड़ता है, जब पूरी की पूरी फसलें भारत की सरकार खरीद ले तो उन, उस प्रोविजन की बात होती है।
हम्म। हम्म।
हम ये कह रहे हैं कि सरकार तय करे कि प्राइवेट प्लेयर्स भी जो फसलें खरीदेंगे वो इस दाम से कम नहीं खरीदेंगे साहब।
हाँ। लेकिन Abhay Dubey ये तो मानेंगे कि 10 बरस सत्ता का निर्वासन जो रहा उसने ये समझा दिया कि किसानों को सी टू प्लस फिफ्टी परसेंट देना जरूरी है।
एक सौ इकहत्तर हमने सिफारिशें लागू कर दी थी, मोदी जी ने बताया सुप्रीम कोर्ट में जब ये कह दिया था उन्होंने, देखिए आखिरी बात कहता हूं, मोदी जी ने कह दिया कि मैं नहीं दे सकता स्वामीनाथन की रिपोर्ट के अनुसार, नहीं तो मार्केट डिस्टॉर्ट हो जाएगा।
हम्म। सबसे महत्वपूर्ण छोड़ दी। हम्म।
और 1 लाख करोड़ रुपया एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का इन्होंने सरेंडर किया है, खर्च नहीं किया है।
ठीक है, हाँ।
कहां से होगी दो गुना? पीएम आशा को देख लीजिए आप, उसमें इन्होंने 500 करोड़ का प्रोविजन रखा, 1 करोड़ रुपए सिर्फ मात्र खर्च किया। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड 1 लाख करोड़ रुपए।
ठीक है,
प्रधानमंत्री जी देश के सामने आकर बताइए कितना पैसा खर्च किया है।
ठीक है Abhay Dubey, ठीक है।